प्रेम से बोला शंकर भगवान की जय। हर हर महादेव। देवों का देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरी पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनमा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब देवी देवताओं के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता और पिताजी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहना के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहना, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ। इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए, आधी नहीं। आधी सुनने में शिव गुरु का अपमान होती है और पूरा सुनने में ज्ञान होती है, इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहना, एक नगर में एक राजा रहते थे और राजा जो थे बहुत बड़े पुजारी थे। और राजा जो थे, राजा अपने नजर के सामने किसी को मरते हुए नहीं देख सकते थे। गुरु भाई बहना, उनके नजर के सामने उमड़ता हुआ गंगा में भी कोई जीव दहता जाता था तो राजा साहब अपना जान को प्रवाह नहीं करके और गंगा में कूद कर उसे जान बचा दिया करते थे। गुरु भाई बहना, राजा प्रतिदिन गंगा स्नान जाते थे और पशु पक्षियों को दाना बांटते जाते थे, चारा बांटते जाते थे और गंगा में जाते थे तो स्नान करके गुरु भाई बहना जल में प्रतिदिन मछली का दाना खिलाते थे। मछली का दाना खिलाकर और उसके बाद भगवान को लोटे में जल लेकर और एक लोटा जल सूर्य देव के नाम से राजा गिराते थे। गुरु भाई बहना, एक दिन का बात है कि राजा प्रतिदिन के तरह घर से दाना ले लिए और दाना लेकर और रास्ते में पशु पक्षी को दाना खिलाते खिलाते और गंगा स्नान को चले गए। जब गंगा स्नान के लिए चले गए तो गुरु भाई बहना राजा बड़े प्रेम से गंगा स्नान कर लिए और गंगा स्नान करके और अपना वस्त्र बदल के और थोड़ी सी अनाज लेकर और मछली को दाना खिलाए और मछली को दाना खिलाकर गुरु भाई वहना एक लोटे जल लेकर और भगवान को नाम से सूर्य देव का डड़वत देने लगे। तभी गुरु भाई बहना राजा को नज़र पड़ा, एक बिच्छू पानी में दहता हुआ जा रहा है। गुरु भाई बहना राजा मन ही मन सोचते हैं, अरे वो तो बिच्छुक जा रहा है, वो तो दूसरे को सताता है, काट लेता है और लोग उसके काटने से मर भी जाते हैं। वो तो बिगधर है, उसका प्राण हम नहीं बचाएँगे और मैं ऐसे भी अभी पूजा कर रहा हूँ, कोई बात नहीं, वो दहता जाए तो जाए। गुरु भाई बहना राजा को मन में ऐसा ख्याल आया और राजा उस बिच्छू को नहीं बचाए। गुरु भाई बहना राजा जब डड़वत देकर मुँह फेरे हैं तो देखते हैं कि एक ऋषि मुनि उसी नदी में प्रतिदिन उसी वक्त स्नान करने जाते थे और वो बिच्छू को दहता हुआ देखकर झट से और ऋषि मुनि पानी में कूद गए और कूदकर बिच्छू को हाथ में छानने लगे। गुरु भाई बहना और ऋषि मुनि के हाथ में वो जो बिच्छुक था वो काट लिया, लेकिन गुरु भाई बहना अपना दर्द को नहीं देखकर ऋषि मुनि फिर से वो बिच्छू को काट छानने गए। गुरु भाई बहना बिच्छू फिर से काट लिया ऋषि मुनि के हाथ में और जब बिच्छू काट लिया और फिर भी इनका हाथ में नहीं आया और तेज धारा में चला गया बिच्छू। गुरु भाई बहना जो ऋषि मुनि थे क्या किए कि जो उनके तन पे चादर था, शरीर पे चादर था, वो चादर से छान लिए बिच्छू को और चादर से छान कर और उसे जमीन पे लाकर गिरा दिए। जमीन पे गिरा दिए और दर्द के मारे और ऋषि मुनि व्याकुल थे, लेकिन बिच्छू का जान बचा लिए। गुरु भाई बहना जो राजा थे, राजा देखते देख रहे थे और जाकर पूछे वो महात्मा से, ऋषि मुनि से, हे मान्यवर, हे ऋषिवर, मैं आपका बारंबार प्रणाम करता हूँ।
हे ऋषिवर, जी तो करता है कि मैं आपका चरण धर के और आपसे माफी मांगू। गुरु भाई बहना, ओ महात्मा कहने लगे कि ही राजन, आखिर माफी तुम क्या मांगोगे मुझसे? कौन ऐसा गलती किया है तूने जो तू मुझसे माफी मांगोगे? गुरु भाई बहना, ये जो ऋषि राजा थे, राजा कहने लगे कि हे प्रभु, हे ऋषिवर, जिस बिच्छू को आपने जान बचाया है वो पानी में दहते मैं उसे देखा था, लेकिन मैं बिखधर समझ के और उसका प्राण नहीं बचाया। हे ऋषिवर, आपने उसका तो प्राण बचा लिए, आखिर वो तो बिखधर था, लोगों को काट लेता है, उसका जान क्यों बचाएं? गुरु भाई बहना और ऋषि मुनि कहने लगे कि हे राजन, आप इतने बड़े राजा हैं इस राज का और इतना ज्ञानी पुरुष हैं, लेकिन छोटी सी बातें आपको दिमाग में समझ में नहीं आ रहा है। हे राजन, वो तो बिखधर सचमुच में है, लेकिन उसको काटने का धर्म है। उसे नहीं पता कि ये मेरा जान बचा रहा है, उसे तो यही लग रहा है कि मुझे ये मारने आया है, इसीलिए हम लोगों को काटता है। लेकिन मैं अपना फर्ज कैसे भूलूं? मैं अपना फर्ज समझकर और उसे जान बचाए। किसी को भी किसी जगह पे डूबते हुए नहीं छोड़ना चाहिए। गुरु भाई बहना, ऐसा बात जब ऋषि मुनि बोले तो ये राजा कहने लगे कि हे महाराज, मुझमें आपने आप घमंड आ गया था कि मैं तो बहुत से जीव जंतु का पालनहार हूँ, मैं तो हर जीव जंतु का दाना खिलाता हूँ और दाना खिलाकर उसका प्रतिपाल करता हूँ। गुरु भाई बहना, ये जो ऋषिवर थे वो कहने लगे कि ही राजन, तुम्हें ये भूल था कि तूने ऐसा मन में ख्याल लाया, तूने थोड़ा सा एक पक्षी को दाना दे दिया तो उसका दिन पूरा नहीं बीता। तूने तो अपना कर्तव्य का पालन कर रहा था, क्योंकि तू राजा है तो सभी को राजा है, इसीलिए तू अन्न खिलाता है।
और तुम्हारा किया धरा तुम्हारे पास रहेगा और ओ पक्षी, ओ पशु, तुम्हारा एक दिन किसी रूप से ना किसी रूप से मदद कर देगा। गुरु भाई बहना, ये बात सुनकर राजा कहते हैं कि साधु बाबा, महात्मा ऋषिवर, ओ पक्षी जो वन में रहता है, जिसे हम रोज अन्न खिलाते हैं, क्या मुझे मदद करेगा? कहने लगे कि हे राजन, यही तो तुम्हारा सोच गलत है। मैंने तो डूबते हुए बिच्छू को जान बचा लिया, ओ मेरा क्या मदद करेगा, वो तो मेरा हाथों में काट लिया और मैं दर्द से दुखी हूँ, लेकिन उसका जान बचाना मेरा फर्ज था, इसीलिए मैंने उसका जान बचाया, क्योंकि अपने नजरों के सामने किसी को डूबते हुए नहीं देख सकते हैं। गुरु भाई बहना, ये राजा कहने लगे कि ठीक है महाराज, जब ऐसा बात है तो कभी सोचेंगे। गुरु भाई बहना, राजा वहां से चल दिए और अपना घर को आ गए। अपना घर को आ गए। गुरु भाई बहना अपना घर आए तो रानी कहने लगी कि राजा साहब, प्रतिदिन आप दाना खिलाकर और स्नान करके जल्दी से आ जाते थे, लेकिन आज इतना लेट क्यों किए? गुरु भाई बहना, ए राजा अपनी सारी बातें बताएं। जब अपनी सारी बातें बताएं तो रानी कहती है कि हे प्रभु, हे स्वामीनाथ, और ऋषिवर गलत नहीं थे, और ऋषिवर बिल्कुल सही समझाएं और सच बताएं। कोई भी जीव जंतु हर लोग का, हर प्राणी का मदद करता है, किसी रूप से ना किसी रूप से। जैसे आप मनुष्य होकर और दूसरे को दाना खिला रहे हैं तो आपका भी कहीं ना कहीं, कभी ना कभी वो सहारा करेगा। गुरु भाई बहना ऐसा सुनकर राजा अपना जो उनके मन में घमंड था वो घमंड को दूर करके और राजा एक साधारण मन मानव बन के जीने लगे। गुरु भाई बहना, उनका मन का घमंड दूर हो गया और कहने लगे कि मैं तो राजा हूँ, लेकिन वो तो ऋषि मुनि जो कुटिया में रहने वाला है, एक झोपड़ी है, झोपड़ी में रहने वाला है, वो दूसरे जीव को मदद करता है, जिसके पास कुछ नहीं, सिर्फ तन है, और मेरे पास तो इतना अंधन है। गुरु भाई बहना, राजा को घमंड उस दिन से टूट गया और हर कोई से बड़े अच्छे से, बड़े प्यार से बात करने लगे और कोई जीव जंतु को अपना नजर के सामने दुखी नहीं रहने देते थे, कोई भी प्रजा को दुखी नहीं रहने देते थे। गुरु भाई बहना, वो साधु बाबा की तीन बातें हर पल उन्हें याद रहता था। साधु बाबा उन्हें समझाए थे कि देखो राजन, पाप कमाने में देरी नहीं लगता है, पुण्य है जो मेहनत करके और कमाना पड़ता है। ये बात राजा ध्यान करके, याद करके और जब भी कोई कार्य करते थे तो ऋषिवर को प्रणाम करके और वो कार्य करते थे तो उनका सफल हो जाता था, विजय प्राप्त होता था। तो गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और शिव परिवार गुरु भाई बहना जितना चर्चा को आगे बढ़ाएं उतना खुशी है। हर हर महादेव, घर घर महादेव।